भारत मतकी दिवाली का आज पावन त्योहार है और हर किसी का मन करता है कि दिवाली अपने परिवार के लोगों के बीच में मनाए मेरा भी मन करता है कि मैं दिवाली मेरे परिवार जनों के बीच मनाओं और इसी लिए हर दिवाली मैं मेरे परिवार जनों के बीच मनाने के लिए आता हूँ हाए कि आप मेरे परिवार जनों मैं आपका परिवार का साथ है कि मैं नेहां परादान मंत्री रूप में नहीं आया हूँ है कि मैं कि आपके परिवार के एक सद्रस्रे के रूप में आया mechanics tip आप सभी के बीच आना जो भाव अपने परिवार के बीच जाकर के होता है वो ही भाव मेरे मन में होता है और जब से मैं इस समयधानिक जिम्मेवारी को समाल रहा हूँ आज इसको बीच साल से वेतिक समय होगे रहा हूँ अब बहुर लंबे अर्षे तक मुझे बेश्वासियों ने इस प्रकार के सेवा का मोका दिया पहले गुजरात वालों ने दिया देश्वासियों ने दिया लेकिन मैंने हर दिवाली सीमा पर पैनात आप मेरे परिवार जनौं के भीच भीकाई तो कि आज में फिर आपकी एक सऑ तीश करोर देश वासिओं के आशिरवात आपको ले लेकर किराया हो, ओो देड़ सारा आशिरवात लेकर किराया हो आपके ओस कि आज शाम को, दिवाली पर एक दिया, आपकी वीर्टा को, आपके शाव्ये को, आपके पराक्रम को आपकी त्याग और तप्रस्या के नाम पर और जो लोग देश की रक्षा में जुटे हुए हैं ऐसे आप सब के लिए हिंदुस्तान का हर नागरीक वो दिये की जोद के साथ आपको अनेक अनेक शुब कामनाई भी देता रहेगा और आज तो मुझे पका विश्वांस है कि आप घर पर बात करेंगे हो सका तो फोटू भी भेज देंगे और मुझे पका विश्वांस आप कहें हाँ आ रहा इस बार तो दिवाली कुछ और थी कहेंगे ना आप रिलेक्स हो जाईए आप कोई कोई आपको देखते नहीं आप चिंता मत किजिए आप यह भी बताएंगे ना तो मिठाय भी बहुत खाई थे नहीं बताएंगे तो बोलो ना साथियों आज मेरे सामने देश के जो वीर है देश की जो वीर बेटियां है वो भारत मा के ऐसी सेवा कर रहे हैं जिसका सवभाग्य हर किसी को नहीं मिलता है किसी किसी को ही मिलता है जो सवभाग्य आपको मिला है मैं देख रहा हूं मैं बैसूस कर रहा हूं आपके चहरे के उन मजबूत भावों को मैं देख रहा हूं आप संकल्पों से भरे हुए है और यही आपके संकल्प यही आपकी पराक्रम की पराकाश्टा करने की भावनाएं चाहे हिमाले हो रेगिस्तान हो बरफिली छोटियां हो गहरे पानी हो कहीं पर भी आप लोग मा भारती का एक जीता जाकता सुरक्षा कवच्छ है आपके सीने में वो जज़बा है जो 130 करोड देश स्वाचियों को भरोसा होता है वो चैन की निंद सो सकते हैं आपके सामर्था से देश में शान्ती और सुरक्षा एक निश्चिंत तता होती है एक विश्वास होता है आपके पराक्रम की वज़े से हमारे परवों में प्रकाश भलता है खुशियां भर जाती है हमारे परवों में चांद लग जाते हैं अभी दिपावली के बाद गोवर्दन पूजा पुर्भया दूच और छट परव भी बिलकुल गिंती के दिनों में सामने आ रहा है आपके साथ ही मैं सभी देश वाचियों को नौशेरा की इस वीर वसुंदरा से इन सभी परवों के लिए देश वाचियों को भी बहुत बहुत सुब कामनाय देता हूँ देश के अन्य हिस्सों में बड़ी संख्या में लोग आज दिवाली का जब दूसरा दिन होता है तो नवबर्ष की भी शुरुआत करते हैं और हमारी यहां तो हिसाब किताब भी दिवाली के से पूरा होता है और दिवाली के दूसरे दिन से शुरू होता है खास करके गुजरात में कल नया साल होता है तो मैं आज नवशरा की इस बीर भूमी से गुजरात के लोगों को भी और जहाँ जहाँ नवर्ष मनाते उन सबको भी अनेक अनेक मंगल कामना आए उनके लिए देता हूँ साथियों जब यहां नौश्यरा की पवित्र भूमी पर उत्रा यहां की मिट्टी का स्पर्श किया तो एक अलगी भावना एक अलगी रोमांच से मेरा मन भर गया यहां का इतिहास भारतिय सेना की वित्ता का जैगोश करता है हर चोटी से उस जैगोश सुनाई देता है यहां का वर्तमान यहां का वर्तमान आप जैसे वीर जवानों की विर्ता का जीता जागता उदाहरन है विर्ता का जिन्दा सबूत मेरे सामन महजूद है नौसरा ने हर युद्ध का हर चद्म का हर सड्य अंत्र का माकूल जवाब देकर कश्मीर और स्रीनगर के पहरी का काम किया है आज़ादी के तुरंद बाद ही दुश्मनों ने इस पर नजर घड़ा करके रखी हुई थी नौसरा पर हमला हुआ दुश्मनों ने उचाई पर बैठकर इस पर कब्जा जमाने की कोशिश की और अभी जो मुझे पूरा वृत्त देख वीडियो समय सारी चीज़ मुझे देखना समयने का मोका मिला और मुझे खुशी है कि नौसरा के जाबाजों के शावरिय के सामने सारी साजी से धरी की धरी रह गए दोस्तों भारतिय सेना की ताकत क्या होती है इसका एसास दुश्मन को शुरूआ के दिनों में ही लग गया अभाजी मैं नमन करता हूँ नौसरा के शेर बिगेडियर महमद उस्मान को नायक जदुनात सींजी को जिनों ने देश की रक्षा के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान दिया मैं पडाम करता हूँ लिपिनेंट आर आर राने को जिनों ने भारतिय सेना की जीत का नाश्ता प्रसश्त किया था ऐसे कितने ही विरों ने नौशेरा की इस धरती पर गर्वी की गाथा हैं लिखी अपने रक्ष से लिखी हैं अपने प्राकंद से लिखी हैं, अपने पूरसार से लिखी हैं, देश के लिए जीने मरने के संकल कोंसे लिखी हैं, अभी मुझे इमरा सभाग करना benefit MARK कि दिवाडी के इस पवीतर त्योहार पर मुझाज दो ऐसे महापुरुषों के आसिरवाद प्राप्त करने का सवभाग मेरा वो मेरे जीवन में एक प्रकार से अनमोल दिरासत है मुझे आसिरवाद मिले स्री बलदेव सी और सी बसंद सी जी ये दोनों महापुरुष बाले कान में मा भारती की रक्षा के लिए होज के साथ कंध से कंधा मिलाकर के साधनों के अभाव के बीच भी और जब मैं आज सुन रहाता उनको वोही जज़बा था जी और वर्णन ऐसे कर रहे थे जैसे आज ही अभी से लड़ाई का मैदान चाहे हैं ऐसा वर्णन कर रहे थे आजाती के बाद हुए उद्ध में ऐसे अनेकों स्थानिय किशोरों ने ब्रिगेडियर महमद उस्पान के मारदर्शन से बाल सैनिक की भुमिका निभाई थी उन्होंने अपनी जीवन की परवाण न करते हुए उतनी कम रुम्र में देश की सेना के साथ कंज़े से कंधा मिला करके काम किया था नौशेरा के सोर्य का इस सिलसला कब से जो सुरू हुआ न कभी रुका है न कभी जुका है यही तो नौशेरा है सर्जिकल स्ट्राइक में यहां की ब्रिगेड ने जो भुमी का निभाई वो हर देश वाशी को गौरों से भर देता है और वो दिन तुम्हें हमेशा यहां रखोंगा क्योंकि मैं कुट्ताय किया था सुर्यास्त के पहले कि सब लोट करके आज आने चाहिए और मैं हर पल फोन की घंटी पर टिक-टिका के बेटा हुआ था कि आखिर से आखिर मेरा जवान पहुंच गया क्या और कोई भी नुक्षान किये बिना कि मेरे वीर जवान लोट करके आगए पराकरम करके आगए शिद्धी प्रांप्त करके आगए सर्जिकल स्ट्राइक के बाद यहां आशांती भेलाने के अंगिनित कुछ सिद्ध प्रयाच हुए आज भी होते हैं लेकिन हर बार आतंगवाद को महतोड जवाब मिलता है असत्य और अन्याय के खिलाप इस दर्ति में एक स्वाभावी प्रेणना है माना जाता है और मैं मानता हुए अपने आप में बड़ी प्रेणना है ऐसा माना जाता है कि पांडवों ने भी अज्यात वाज के दौरान अपना कुछ समय इसी क्षेत्र में व्यतित किया था आज आप सब के बीच आकर मैं अपने आपको यहां की उर्जा से जुड़ा हुआ मैसूस कर रहा है साथियों इस समय देश अपनी आज़ादी के 75 वर्ष का पर्म मना रहा है आज़ादी का अमरत महोसो गुलामी के लंबे कालखन में असंख्य बलिदान देकर हमने यह आज़ादी हासिल किया इस आज़ादी के रक्षा करने का दाइत्वा हम सभी हिंदुस्तानियों के सर पे हैं हम सभी जिमेवारी हैं आज़ादी के अमरत कालब हैं हमारे सामने नए लक्ष हैं नए संकल्प हैं नई चुनोतिया भी हैं ऐसे महत्पपों कालखन में आज का भारत अपनी शक्तियों को लेकर भी सजग हैं और अपने संसाधनों को लेकर भी दुर्भागे से पहले हमारे देश में सेना से जुड़े संसाधनों के लिए ये मान दिया गया था कि हमें जो कुछ भी मिलेगा विदेशों से ही मिलेगा हमें टेक्नोलोजी के मामले में जुकना पड़ता थे ज्यादा पैसे खर्च करने पड़ते थे नए हथियार नए उपकरन खरीदने होते थे तो प्रक्रियां सारों सार चलती रहती थी यहने एक अफसर फाइल शुरू करें वो रिटायर हो जाए तब तक भी चीज नहीं पहुंती थी ऐसा ही कालकंटा नतीजा ये कि जरुरत के समय हथियार फिर आपा धापी में खरीदे जाते थे यहां तक कि स्पैर पांट्स के लिए भी हम दूसरे देशों पर निर्भर रहते थे साथिओं डिफेंस सेक्टर में आत्म निर्भरता का संकल्प उन पुरानी स्थीतियों को बदलने का एक ससक्त मार्ग है देश के रक्षा खर्च के लिए जो बजेट होता है अब उसका करीब 65 प्रतिशत देश के भीतर ही खरीदी पर खर्च हो रहा है हमारे देश से सब कर सकता है करके दिखाया है एक अभुत्पुर्वा कदम उठाते हुई अब भारत ने ये भी तैय किया है कि दोसों से ज़्यादा साजो सामान और उपकराण अब देश के भीतर ही खरीदे जाएंगे आत्मनिर भर भारत का यही तो संकल्पा है अगले कुछ महनों में इसमें और सामान जुड़ने वाले है देश को आत्मनिर्भर बनाने वाली ये पॉजिटिव लिश्ट और लंबी हो जाएगी इससे देश का डिफेंस सक्टर मजबूत होगा नएने हथ्यारों उपकरों के निर्मान के लिए निवेस्ट बढ़ेगा साथ क्यों आज हमारे देश के भीतर अरजुन टैंक बन रहे हैं तेजस जैसे अत्याधुलिक लाइट कॉमबेक्ट एरकाप बन रहे हैं अभी विजया दस्मी के दिन साथ नई डिफेंस कंपनियों को भी राष्ट को समर्पित किया गया है हमारी जो ओडिनेंस सेक्टरीज थी वो अब स्पेशलाइज सेक्टर में आदुनिक रक्षा उपकरन बनाएगी आज हमारा प्राइवेट सेक्टर भी राष्ट रक्षा की संकल्प का सार्थी बन रहा है हमारे कई नए डिफेंस स्टाटप्स आज अपना परचम लहरा रहे हमारे नवजवान 20-22-25 साल के नवजवान क्या क्या चीज़े लेकर क्या आ रहे गर्व होता है साथियों उत्तर प्रदेश और तमिलनाड़ु में बन रहे डिफेंस कोरिडोर इस स्पीड को और तेज करने वाले हैं यह सारे कदम जो आज हम उठा रहे हैं वो भारत के सामर्त के साथ साथ डिफेंस एक्षपोर्टर के रूप में हमारी पहचान को भी ससक्त करने वाले हैं साथियों हमारे सास्त्रों में कहां गया है को अतिभारह को अतिभारह समर्था नाम यानि जो समर्थ होता है उसके लिए अतिभार मायने नहीं रखता वो सहज ही अपने संकल्पों को सिद्ध करता है इसलिए आज हमें बदलती दुनिया युद्ध के बदलते स्वरूप के अनुसार ही अपनी शैन्य शक्ति को भी बढ़ाना है उसको नए ताकत के साथ ढालना भी है हमें अपनी तैयारियों को दुनिया में हो रहे इस तेज परिवर्तन के अनुकुल ही ढालना ही होगा हमें मालू है किसे दमें हाथी गोड़े पर लड़ाईया होती थी अब कोई सोत नहीं सकता हाथी गोड़े की लड़ाई रूप बदल गया पहले शायद युद्ध के रूप बदलने में दसकों लग जाते होंगे सतादिया लग जाते होगी आज तो सुबह एक तरीका होगा तो शाम को दूसरा तरीका होगा लड़ाईका इतनी तेजी से टक्नोलोजी अपनी जगा बना रही है आज की युद्ध कला सिर्फ ऑपरेशन्स के तोर तरीकों तकी सिमित नहीं है आज अलग-अलग पहलुओं में बहतर तालमेल टेक्नोलोजी और हैब्रीट ट्रेक्टिस का उप्योग बहुत बड़ा फर्क डाल सकता है संगठी देतरुत्व एक्षन में बहतर सामनवाए आज बहुत जरूरी है इसलिए बीते समय से हर्स्तर पर लगातार रिफांस किये जा रहे है चीफ अब डिफेंस टाप की नियुक्ति हो या डिपार्टमेंट अब मिलिटरी अफर्स का गठन यह हमारी शैन्य सक्ति को पॉर्डर इंफ्रस्ट्रक्टर भी हमारी शैन्य ताकत को और मजबुत करने वाला है सीमा वर्ती इलाकों की कनेक्टिविटी को लेकर पहले कैसे काम होता था यह आज देश के लोग आप सभी भली भाती जानते हैं अब आज लदाग से लेकर के अरोना चल प्रदेश तक जेसल मेर से लेकर के अनवान निकोबार दीप तक हमारे बॉर्डर इरियाज में हमारे समुद्रिक तट पर जहां सामान्य कनेक्टिविटी भी नहीं होती थी वहां आज वहां आधुरिक रोड बड़े टनेल्स पूल और अप्रिकल फाइबर देसे नेट्वर्क बिछाए जा रहे हैं इससे हमारी डिप्लोइमेंट केपिविलिटी में तो गुत्पुर्व सुदार हुआ ही है सैनिकों को भी अब भावत अधिक सुविदा हो रही है साथियों नारी शक्ति को नए और समर्थ भारत के शक्ति बनाने का गंबीर प्र्यास बीते साथ सालों में हर सेक्टर में किया जा रहा है देश की रक्षा के खेतर में भी भारत की बेटियों की भागिदारी अम नई बुलंदी के तरफ बढ़ रही है नेवी और एरफोर्स में अग्रीम मोर्चों पर तैनाती के बार अब आर्मी में भी महिलाओं की भूमिका का विस्तार हो रहा है मिल्ट्री प्रुलिस के द्वारा बेटियों के लिए खोलने के बाद अम महिला अपसरों को पर्मानेंट कमिशन दे रहा इसी भागिदारी की विस्तार का ही हिस्सा है अब बेटियों के लिए नेशनल डिफेंस अकडेमी राष्ट्रिय मिल्ट्री स्कूल और राष्ट्रिय इंडियन मिल्ट्री कॉलेज जैसे देश के प्रीमियर मिल्ट्री संस्तानों के दरवाजे खोले जा रहे हैं इसी वर्स पंदरा अगस को मैंने लाल के लिए से ये भी गोशना की थी कि अब देश भर के सभी सैनिक स्कूलों में बेटियों को भी पढ़ाई का आउसर मिलेगा इस पर भी तेजी से काम शुरू हो गया है साथियो मुझे आप जैसे देश के रक्षकों की वर्दी में केवल अथा सामर्थ के ही दर्शन नहीं होते हैं मैं जब आपको देखता हूँ तो मुझे दर्शन होते हैं अटल सेवा भाव के अडिक संकल प्रशक्ति के और अतुल्निय संबेदन शिल्टा के इसलिए भारत के सेना दुनिया की किसी भी दूसरी सेना से अलग है उसकी अलग पहचान है आप विश्व की सिर्श सेनाओं की तरफ एक प्रफेशनल फोर्स तो है ही लेकिन आपके मानविय मुल्य आपके भारतिय संस्कार आपको और उसे अलग एक असाधारन व्यक्तित्व के धनी बनाते हैं आपके लिए सेना में आना एक नोकरी नहीं है पहली तारीक को तंखा आएगा इसके लिए नहीं आए है आप लोग आपके लिए सेना में आना एक साधना है साधना जैसे कभी रुशी मुनी साधना करते थे ना मैं आपके हरेक के भीतर वो साधक का रूप देख रहा हूँ और आप मा भारती की साधना कर रहे हैं आप जीवन को सुल्चाई पर ले जा रहे हैं कि जिसमें एक सो तीस करोर देश वास्यों की जिन्दगी जैसे आपके भीतर समाहित हो जाती है यह साधना का मार्ग है और हम तो भगवान राम में अपने सर्वोच्च आदर्श खोजने वाले लोग हैं लंका विजय करने के बाद भगवान राम जब अवध्या लोटे थे तो यही उद्गोश करके लोटे थे अपी स्वान मैं लंका नमे लक्ष्पन रोचते जनिनी जन्म भूमिश्य स्वरगाद अपी करिये श्यों यानि सोने और समरुति से भरपूर लंका को हमने जीता जरूर है लेकिन हमारी ये लड़ाई हमारे सिध्धानत और मानवता की रक्षा के लिए थी हमारे लिए तो हमारी जन्म भूमिश्य हमारी है हमें वहीं लोटकर उसी के लिए जीना है अर इसलिए जब प्रभू राम लोटकर आये तो पूरी अयोध्या ने उनका स्वागत एक मां के रूप में किया अयोध्या के हर नर्नारी ने यहां तक कि पूरी भारत वर्ष ने दिवाली का आयोजन कर दिया यही भाव हमें औरों से अलग बनाता है हमारी यही उद्दात भावना हमें मानविय मुल्यों के उस अमर सिखर पर विराजमान करती हैं जो समय के कोलाहल में सभ्यताओं के हलचल में भी हडीग रहती हैं इतिहास बनते हैं इतिहास बिगडते हैं सत्ताय आती हैं सत्ताय जाती हैं सामराज आसमान छुते हैं डहते हैं लेकिन भारत हजारों साल पहले भी अमर था भारत आज भी अमर है और हजारों साल बाद भी अमर रहेगा हम रास को शासन सत्ता और सामराज्य के रूप में नहीं देखते हैं हमारे लिए तो ये साक्षात जीवन्त आत्मा है इसकी रक्षा हमारे लिए केवल भाव गोलिक रेखाओं की रक्षा भर नहीं है हमारे लिए राष्ट्र रक्षा का आर्थ है इस राष्ट्रिय जीवन्तता की रक्षा राष्ट्रिय एकता की रक्षा और राष्ट्रिय अखंडता की रक्षा इसलिए हमारी सेनाओं में आकास छुता सावर्य है तो उनके दिलों में मानवता और करुणा का सागर भी है इसलिए हमारी सेनाओं केबल सिमाओं पर ही प्राक्रम नहीं दिखाती जब देश को जरुरत पड़ती है तो आप सब आपदा विपदा बिमारी महामारी से देश वाच्चों की हिवाज़त के लिए मैदान में उतर आते हैं जहां कोई नहीं पहुँचे वहां भारत की सेनाएं पहुँचे ये आज देश का एक अटूट विश्वास बन गया है हर हिंदुस्तानी के मन में से ये भाव अपने आप प्रगट होता है ये आगे न अरे चिंता नहीं अप हो गया लिए ये छोटी ची नहीं आप देश के घंड़ता और सार्व भौमिता के प्रहरी है एक भारत स्रेष्ट भारत के संकल्प के प्रहरी है मुझे पूरा भरोसा है कि आपके शावर्य की प्रेणा से हम अपने भारत को सिर्स उचाईयों तक ले कर जाएंगे साथियों दिपावली की आपको भी शुब कामना है आपके परिवार जनों को शुब कामना है और आप जैसे वीर बेटे बेटियों को जन्म देने वाली उन माताओं को भी मेरे प्रणाव है मैं फिर एक बार आप सब को दिपावली की अनेक अनेक शुब कामना है देता हूं मेरे साथ पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद